नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Indian Techgurukul में। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Oppo pad Air की टिप्स एंड ट्रिक्स। जानेंगे दोस्तों इसके अंदर आपको क्या क्या डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप इसकी जो नोटिफिकेशन बार है इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ही इस टाइप से आपको साइन देखने को मिल रहा है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको आप अपने हिसाब से जो भी आप आइकन सबसे ऊपर जाते हैं वहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फंक्शन है, आप अपने अनुसार एक तरह से चीजें एडजस्ट कर सकते हैं। पहली टिप आपको देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों अगली टिप्स के लिए हम चलते हैं इसकी सेटिंग्स में और देखते हैं अलग अलग इसमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप यहाँ पर वाईफाई इजी तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर जो इसका एक तरह से काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग फीचर देखने को मिलता है वो आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको डिफरेंट डिफरेंट मोड्स देखने को मिलते हैं। सबसे इंटरेस्टिंग यहाँ पर आपको मल्टी स्क्रीन कनेक्ट देखने को मिलता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये आपके फोन के साथ सिंक हो जाएगा और जो आपकी फोन की स्क्रीन है वो इस तरीके से यहाँ पर विजिबल होने लगेगी। साथ में दोस्तों जो क्लिपबोर्ड की हिस्ट्री है, फॉर एग्जांपल आपने अपनी फोन में कुछ कॉपी किया तो आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस भी ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएंगे जैसे ही आप इसको एक तरह से कनेक्ट करेंगे। तो ये दोस्तों काफी इंटरेस्टिंग फीचर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर आप प्रिंट वगैरह भी कर सकते हैं। अगर आप प्रिंटर वगैरह कनेक्ट करते हैं तो उसको भी यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। इस टाइप से यहाँ पर आपको ये फीचर्स वाईफाई भी शेयर करना है तो वो फैसिलिटी भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है।
बाकी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे।
यहाँ पर आप वाईफाई शेयरिंग का ऑप्शन भी ऑन कर सकते हैं। बाकी दोस्तों पर्सनलाइजेशन में यहाँ पर आप अपने हिसाब से एक तरह से जो इसके आइकन वगैरह हैं और ये सारी चीजें कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इस फीचर को भी आप चाहें तो यूज कर सकते हैं। बाकी हम चलते हैं इसकी home screen and lock screen में। तो दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रीन लेआउट चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपको 5 आइकन चाहिए या फिर 6x4 का एक तरह से आइकन साइज चाहिए तो आप अपने हिसाब से इसको भी चेंज कर सकते हैं। ये आपकी पर्सनल प्रेफरेंस पर डिपेंड करता है। बाकी सबसे इंटरेस्टिंग फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको डबल टैप टू अनलॉक का भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप जैसे इसको ऑफ करेंगे तो ऑलरेडी आपकी टैबलेट में एक तरह से ऑफ होगा, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप जैसे ही अपने टैबलेट पर दो बार टैप किया करेंगे ये इस टाइप से अनलॉक हो जाया करेगी। तो दोस्तों ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग फीचर देखने को मिलता है। साथ में दोस्तों यहाँ से आप अपनी एनिमेशन की स्पीड्स वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये काम भी कर सकते हैं। ऐप सजेशन को बंद रखेंगे तो आपकी जो एक तरह से आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलते हैं वो कम देखने को मिलेंगे। तो यार ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। यहाँ से आप double tap to wake up और टर्न ऑफ स्क्रीन ये सब भी कर सकते हैं कि आप अगर स्क्रीन पर दो बार टैप करें तो स्क्रीन फीचर इंजॉय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ से हम बैक कर लेते हैं और आते हैं कुछ और चीज़ों की तरफ। बाकी यहाँ पर आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में दोस्तों ऑटोमेटिक ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि अदर टैबलेट्स में मिसिंग होता है तो आप इसी तरीके से इसको ऑन कर कर अपनी टैबलेट की जो एक तरह से ब्राइटनेस है वो एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। यहाँ पर आई कंफर्ट मोड देखने को मिल जाता है। अगर आप दोस्तों इसके अंदर कुछ रीडिंग वगैरह कर रहे हैं तो आप इसको ऑन करके रख सकते हैं या फिर आप नाइट में इसको ऑन करके रख सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली टाइम भी एक तरह से शेड्यूल करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो ये अंदर आपको यहाँ पर आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है।
साउंड की चीज़ भी काफ़ी
तो इसको आप ऑन करके रख सकते हैं। इससे आपकी जो साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा इनहेंस हो जाएगी, आपको काफी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। सराउंड साउंड वगैरह भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स के अंदर दोस्तों आप अगर इस टैबलेट के अंदर अलग से माइक वगैरह कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से वो भी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाता है कि आपको एड ऑन करना है या फिर आपको ऑटोमेटिकली सेलेक्ट होना है, तो इस टाइप से ये अलग फीचर देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर हम नोटिफिकेशन एंड स्टेटस में जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं कि आपको कौन से नोटिफिकेशन आपको आने चाहिए, किसको आपको बंद रखना है। अगर आप स्टडी वगैरह करते हैं तो आप यहाँ पर जो एक तरह से नोटिफिकेशन उनको बंद भी करके रख सकते हैं ताकि आपको बार बार डिस्टर्ब ना हो। बाकी हम चलते हैं पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन पर फेस अनलॉक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इस तरीके से आप फेस अनलॉक की मदद से अपनी टैबलेट को अनलॉक कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको सिस्टम सिक्योरिटी के अंदर भी दोस्तों काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। पेमेंट प्रोटेक्शन वगैरह भी आप ऑन करके रख सकते हैं अगर आप अपनी टैबलेट के अंदर फोन पे वगैरह इंस्टॉल करके रखते हैं तो। बाकी हम चलते हैं प्राइवेसी की ओर। तो दोस्तों यहाँ पर आपको प्राइवेट सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स या फिर कोई भी प्राइवेट पिक्चर्स या वीडियोस वगैरह स्टोर करके रख सकते हैं। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड वगैरह मांगेगा। यहाँ पर आप पासवर्ड वगैरह डाल दीजिएगा फर्स्ट टाइम में और पासवर्ड डालिएगा तो ये ऑन हो जाएगा। और यहाँ पर आप कोई भी अपनी गैलरी से फोटोज वगैरह प्राइवेट सेव करके रख सकते हैं। तो इस टाइप से ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों ऐप लॉक के अंदर आप डिफरेंट डिफरेंट जो ऐप्स हैं उन पर भी लॉक लगा सकते हैं, तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों इस टाइप से ये फीचर्स देखने को मिल जाते हैं प्राइवेसी के अंदर। बाकी दोस्तों इसका बढ़िया सबसे फीचर आपको बैटरी के अंदर भी देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको बैटरी के अंदर दोस्तों डिफरेंट टाइप के मोड देखने को मिलते हैं। पहला तो आप पावर सेविंग मोड तो आपको नॉर्मल दिख ही जाएगा, लेकिन अगर आपको अपनी टैबलेट में हाई परफॉर्मेंस चाहिए तो आप एडवांस सेटिंग्स में जाइएगा और यहाँ पर तो आपको हाई परफॉर्मेंस मोड देखने को मिल जाता है। इसको आप जैसे ही ओपन करेंगे तो दोस्तों जो आपकी टैबलेट है वो आपके जो प्रोसेसर है वो मैक्सिमम CPU frequency पर ऑपरेट करने लगेगा। तो यहाँ पर जो आपको परफॉर्मेंस है वो काफी ज्यादा अच्छी देखने को मिल जाएगी। ये तभी ऑन कीजिएगा दोस्तों जब आपको वीडियो एडिटिंग का काम हो या फिर कुछ हैवी टास्क करनी हो या फिर हैवी मल्टीटास्किंग वगैरह करनी हो, तब आप इसको ऑन करके रख सकते हैं। बाकी अगर आप ये ऑप्टिमाइज नाइट चार्जिंग को ऑन करके रखेंगे तो अगर आपकी टैबलेट 100% भी चार्ज हो गई तो आपकी बैटरी पर लोड नहीं पड़ेगा। आप इस तरीके से इसको लॉन्ग टाइम तक भी चार्ज कर सकते हैं। तो अगर आप स्टडी वगैरह करते हैं तो दोस्तों इस मोड को भी आप ऑन करके रखिएगा। तो इस टाइप से ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
मिल जाता है।
इसके स्पेशल फीचर्स की तरफ तो यहाँ पर आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसको आप जैसे ही ऑन करेंगे तो दोस्तों आप अपनी टैबलेट को दो फिंगर स्वाइप से एक तरह से दो ऐप्स एक ही टाइम पर यूज कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल विंडो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कोई भी एक तरह से ऐप अगर आप चला रहे हैं और आप कुछ और चलाना चाहते हैं, उस ऐप को एक तरह से छोटे से स्क्रीन में चलाना चाहते हैं तो आप फ्लेक्सिबल विंडोज का उपयोग कर सकते हैं। साथ में ड्यूअल विंडोज का ऑप्शन देखने को मिल। लास्ट ऑप्शन की बात करें इसमें तो यहाँ पर आपको स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इस टाइप से आप स्मार्ट साइड बार को यूज कर सकते हैं और यहाँ पर आपको डिफरेंट ऐप्स वगैरह देखने को मिल जाती है। तो एक तरह से शॉर्टकट की तरह काम करता है। जो आपकी फ्रीक्वेंट ऐप्स वगैरह हैं जो आप फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं वो आप यहाँ पर एक तरह से रख सकते हैं और इस तरीके से यूज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आप किस टाइप से स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, थ्री फिंगर्स को स्वाइप कर कर इसको ऑन कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से अगर आप क्लासेस के दौरान स्क्रीनशॉट वगैरह कैप्चर करना चाहते हैं वो आप कैप्चर कर सकते हैं। टच एंड होल्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
तो ये अलग अलग डिफरेंट ऑप्शन है, आप चाहें तो इनको भी यूज़ कर सकते हैं कि आपको किस टाइप से स्क्रीनशॉट चाहिए, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं या फिर कुछ और काम करते हैं, अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे भर भर कर ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपने अनुसार इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आप रिकॉर्डिंग के दौरान, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के दौरान फ्रंट कैमरा को भी ऑन रख सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ से इसको ऑन करना होगा, ये चीज़ भी आप कर सकते हैं। बाकी डिजिटल वेलबींग के अंदर दोस्तों आप अपनी टैबलेट को कितना यूज़ कर रहे हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप चाहें तो इसको चेकआउट कर सकते हैं, इससे आपको जो टाइम सेव करने में मदद मिलेगी। बाकी यहाँ पर आपको सिस्टम सेटिंग्स के अंदर असिस्टिव बॉल का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इससे दोस्तों क्या होता है कि एक बॉल जैसा आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर जैसी ये बॉल आएगी स्मार्ट साइड बार की तरह ही होती है। यहाँ पर इसकी मदद से आप अपने बटन असाइन कर सकते हैं कि आपको इस बॉल का प्रयोग किस लिए करना है, कि आप इसे बैक करना चाहते हैं या फिर आप इससे जो होम स्क्रीन है वहां पर जाना चाहते हैं। अलग अलग टाइप से ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं इस टाइप से आप इस असिस्टिव बॉल को भी यूज कर सकते हैं। इस टाइप से यहाँ पर ओप्पो ने काफी सारे भर भर कर ऑप्शन दिए हैं ओप्पो पैड के अंदर। यहाँ पर असिस्टिव बॉल के बाद नीचे यहाँ पर आपको पावर बटन को कैसे असाइन करना है वो सारी चीजें देखने को मिल जाती हैं, तो इनको भी आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप अपनी टैबलेट में अलग से कीबोर्ड वगैरह अटैच करना चाहते हैं, माउस वगैरह अटैच करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको OTG का ऑप्शन जो है एक तरह से OTG connection इसको ऑन करना होगा। जैसे ही आप OTG connection को ऑन करेंगे तभी आप टाइप सी के थ्रू जो OTG वाली एसेसरीज है वो कनेक्ट कर पाएंगे। कैसे कनेक्ट करते हैं उसके ऊपर मैंने वीडियो डाली हुई है, आप ऊपर जो कार्ड है वहां से चेकआउट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं कैसे आप अलग अलग एसेसरीज वगैरह लगा सकते हैं अपनी टैबलेट में। तो इस टाइप से दोस्तों OTG connection का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी बैकअप एंड रिसीट, अगर आपको अपनी टैबलेट को पूरा खाली वगैरह करना है तो आप इसको रिसीट वगैरह भी कर सकते हैं। इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलते हैं कंप्लीट, बाकी सारे इसके अंदर फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। I hope दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको टिप्स एंड ट्रिक्स की Oppo pad Air के ऊपर पसंद आई होगी। अगर आप ऐसी टैबलेट से रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much इस वीडियो को।